तो भाई लोग आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, यहाँ पर तीन कमेंट का आंसर करने वाले हैं, जिसमें हमारा तीन कमेंट रहेगा। और यहाँ पर आप कमेंट देख सकते हो, राहुल मेवाड़ा की तरफ से कमेंट आया है, nice video Stranger S M दस बत्तीस ई दस चैनल मिक्सर का रिव्यू कीजिए। तो चलिए आज के वीडियो में हम बात करेंगे स्ट्रेंजर के दस चैनल मिक्सर का प्राइस कितना होगा और यहाँ पर हमें कैसे यहाँ पर कनेक्शन करना होगा, ये सारी चीज़ कुछ हम देख लेंगे इस वीडियो में। साथ ही साथ यहाँ पर दूसरा कमेंट आप देख सकते हो, सुजीत गिरी की तरफ से कमेंट आया है, भाई एसएलबी के ऊपर वीडियो बनाओ प्लीज़, बजट सेटअप का ऊपर, मतलब कि यहाँ पर बजट सेटअप के ऊपर वीडियो बनाइए, इस टाइप से इनका कहना है। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा एसएलबी का सेटअप डेढ़ लाख में, मतलब एक लाख पचास हज़ार के आसपास में, मतलब उतना बजट है आपके पास तो आप दो बेस दो टॉप प्लस उसके लिए एम्पलीफायर आप बना सकते हो इस सेटअप में, मतलब कि डीजे सेटअप आप बना सकते हो, जो कि काफ़ी बेस्ट यहाँ पर साउंड आपको मिलने वाला। मिक्सर से लेकर एम्पलीफायर वगैरह सारी चीज़ दिखाने की कोशिश करूंगा और सभी का अलग अलग प्राइस भी बताऊंगा आपको। तो वीडियो में बने रहेगा और लाइक शेयर जरूर करिएगा, चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सो तीसरा कमेंट आप देख सकते हो, सौरभ रॉक की तरफ से कमेंट है। सो इनका कहना है, सर पंद्रह इंच बॉक्स में चार सौ वाट के स्पीकर दो लगे हैं, तो सर बास पीछे की तरफ क्यों आता है, सर वीडियो बनाइए प्लीज़। तो ये भी हम बात कर लेंगे वीडियो के लास्ट में कि बेस पीछे क्यों आता है या फिर ऐसा हमें क्यों लगता है कि बेस पीछे दे रहा है, या इस टाइप से जो भी आपका मन में सवाल होगा वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर कवर करने की कोशिश करेंगे। तो बात करेंगे यहाँ पर स्ट्रेंजर एस एम दस बत्तीस जो कि दस चैनल का मिक्सर है। सो यहाँ पर मिक्सर आप देख सकते हो दस चैनल का मिक्सर है। साथ ही साथ यहाँ पर चार आउटपुट आपको मिल जाते हैं, मतलब कि यहाँ पर डुअल चैनल एम्पलीफायर आप इसमें चार एम्पलीफायर लगा सकते हो अगर आपके एम्पलीफायर में पैरेलल कनेक्शन हो तो, मतलब डायरेक्ट अगर आप लगा रहे हो तो। अगर आप यहाँ पर स्टेरियो में लगाते हो तो डुअल चैनल का यहाँ पर दो एम्पलीफायर आप लगा सकते हो। अगर आप यहाँ पर डेजी चैन करके लगाते हो तो और भी ज़्यादा लगा सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर सिंपल भाषा में जैसे हम लगाते हैं, अगर सीधी सीधे अगर शॉर्टकट में लगाते हैं तो यहाँ पर चार एम्पलीफायर के लिए काफ़ी सही है, आप सीधे सीधे मिक्सर के थ्रू से भी आप लगा सकते हो। बात करेंगे यहाँ पर इसका प्राइस के बारे में, तो स्ट्रेंजर एस एम दस बत्तीस का जो प्राइस रहेगा वो लगभग बारह हज़ार के आसपास में आपको मिल जाएगा। सभी मार्केट में अलग अलग प्राइस होते हैं, तो प्राइस जो है आप पता कर लीजिएगा आपके मार्केट में आपको प्राइस कितना पड़ रहा है। तो चलिए हम बात करेंगे यहाँ पर एस एल बी सेटअप के ऊपर। सो गाइस यहाँ पर एस एल बी सेटअप में हमें क्या क्या लेना पड़ेगा या फिर मैं इस वीडियो में क्या क्या बता रहा हूँ आपको, ये आप ध्यान से देख लीजिएगा। तो यहाँ पर हमारे पास है दो बेस जो कि रहेगा बारह सौ वाट का, दो बेस हम लेने वाले हैं इस वीडियो में या फिर हम कह सकते हैं इस सेटअप में। और जो उसके लिए एम्पलीफायर रहेगा वो रहेगा बी एल बारह। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इन दोनों को हम इसी में चलाएंगे और दो बेस रहेगा मतलब बारह सौ वाट का, दो टॉप रहेगा बारह सौ वाट का, एस एल बी का बी एल सेवन रहेगा, टॉप के लिए एम्पलीफायर रहेगा और मिक्सर है छः चैनल का। चलिए हम बारी बारी से प्राइस देख लेते हैं और प्राइस कैलकुलेट कर लेते हैं कि प्राइस कितना आ जाता है। सो यहाँ पर हमारा बी एल बारह जो कि पाँच हज़ार छः सौ वाट का एम्पलीफायर है, उसका प्राइस के बारे में बात करते हैं तो अड़तीस हज़ार से लेकर के चालीस हज़ार में आपको एम्पलीफायर मिल जाएगा। तो इसका प्राइस लगभग चालीस हज़ार आप ऐड करके रख लीजिए, क्योंकि इसका प्राइस लगभग अड़तीस से चालीस हज़ार के आसपास में ईजी में आपको मिल जाएगा मार्केट में, जो कि काफ़ी अच्छा एम्पलीफायर है। सो यहाँ पर हम बात करेंगे बेस के ऊपर। तो यहाँ पर बेस अगर आप चलाते हो तो यहाँ पर मैंने इस सेटअप में, मतलब बजट सेटअप में दो बेस ऐड किया है, जो कि 1200 वाट का बेस है, जो कि टर्बो ऑडियो की तरफ से आता है और 1200 वाट का बेस रहेगा इसमें। और यहाँ पर सिंगल आप ले सकते हो या फिर डुअल का भी ले सकते हो, लेकिन यहाँ पर मैंने सिंगल ऐड किया है। तो यहाँ पर सिंगल का 1200 वाट का बेस आप ले सकते हैं, जो कि इसका प्राइस लगभग पैंतीस हज़ार के आसपास में आपको मिल जाएगा। एक स्पीकर का प्राइस के बारे में बात करते हैं तो लगभग दस से साढ़े दस हज़ार के आसपास में आपको मिल जाएगा। मार्केट में अलग अलग प्राइस होते हैं, सभी मार्केट में अलग अलग प्राइस होते ही हैं, ये आपको भी पता होगा। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं दो टॉप के बारे में। तो यहाँ पर टॉप जो रहेगा आपका 600 वाट डुअल टॉप रहेगा, प्लस उसमें एचएफ रहेगा। तो यहाँ पर उस टाइप के हमारे पास दो टॉप रहेंगे, वो भी टर्बो ऑडियो की तरफ से ही रहेंगे। और इसका जो प्राइस रहेगा वो लगभग चौवन हज़ार से लेकर के पचपन हज़ार के आसपास में, लगभग चौवन हज़ार में आपको काफ़ी अच्छा और काफ़ी गुड क्वालिटी का आपको यहाँ पर जो है कैबिनेट और यहाँ पर स्पीकर्स वगैरह मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपका जो प्राइस रहेगा वो चौवन हज़ार के आसपास आप ऐड कर लीजिए। और यहाँ पर हम बात करेंगे दो टॉप को चलाने के लिए एम्पलीफायर हमें कौन सा लेना पड़ेगा। सो गाइस यहाँ पर Slv का बी एल सेवन ले सकते हो या फिर बी एल नाइन ले सकते हो। मेरा रिकमेंड लीजिएगा तो मैं यहाँ पर Slv का बी एल नाइन आपके लिए सजेस्ट करूंगा, जो कि काफ़ी बेस्ट साउंड आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर Slv का बी एल नाइन ले सकते हैं, जो कि उसका प्राइस लगभग अट्ठाईस हज़ार के आसपास में आपको मिल जाएगा। अगर आपके पास बजट कम है तो यहाँ पर Slv का बी एल सेवन भी आप ले सकते हैं, जो कि कोई दिक्कत नहीं आएगी, काफ़ी अच्छा साउंड आपको मिल जाएगा, क्योंकि उसका फोर ओम्स के ऊपर लगभग बारह सौ पचहत्तर, बारह सौ पचहत्तर वाट का पर चैनल आउटपुट आपको मिल जाता है फोर ओम्स के ऊपर। और बी एल सेवन जो आपका प्राइस लगभग अट्ठारह हज़ार के आसपास में आपको मिल जाता है। वहीं हम बात करते हैं मिक्सर के बारे में। तो यहाँ पर मिक्सर आपको छः चैनल का मिक्सर लेना है, जो कि इसका प्राइस रहेगा लगभग साढ़े छः हज़ार से लेकर के सात हज़ार के आसपास में आपको मिक्सर मिल जाएगा, जो कि काफ़ी सही रहेगा। आप यहाँ पर मिक्सर के बारे में बात करते हैं तो और भी दूसरे ब्रांड का भी है, आप मिक्सर ले सकते हो, कम बजट का भी ले सकते हो। तो चलिए हम बात करेंगे टोटल प्राइस हमारा कितना आ जाता है। तो यहाँ पर टोटल प्राइस के बारे में बात करते हैं तो लगभग एक लाख तिरसठ हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास में आपको इतना सेटअप आप बना सकते हो, जो कि आपके मार्केट में ही उपलब्ध हो जाएगा। अब ये मत पूछिएगा कि कहाँ से खरीदे, कैसे खरीदे, ये आपको पता करना पड़ेगा कि आपके मार्केट में मिल सकता है या नहीं, या फिर कैसे हम लें, तो ये आपको पता करना है। मैं आपको बस बता सकता हूँ कि आपको जो प्राइस है या फिर जो बजट है आपका वो कितने में आप बना सकते हो, तो ये सारी चीज़ आपको पता करना पड़ेगा। तो लगभग एक लाख तिरसठ हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास, मतलब एक लाख पैंसठ हज़ार केबल और वायर वगैरह लेते हो तो लगभग एक लाख पैंसठ हज़ार के आसपास आप मान के चलिए काफ़ी अच्छा सेटअप बन जाएगा। अगर आप उसमें बी एल सेवन एम्पलीफायर लेते हैं, बी एल नाइन के जगह में अगर बी एल सेवन लेते हो तो दस हज़ार आप कम कर लीजिए, जैसे कि एक लाख पचपन हज़ार के आसपास में आपको ये इतना सेटअप काफ़ी अच्छे से मिल जाएगा। तो मैंने आपको बता दिया है, अगर आप इन फ्यूचर, अगर आप यहाँ पर इन फ्यूचर अगर आप चार बेस भी चलाना चाहते हो, मतलब चार बेस अगर आप दो बेस और लेते हो बाद में, तो आपको एम्पलीफायर खरीदना नहीं पड़ेगा। इसी एम्पलीफायर में आप बारह सौ वाट का चार बेस चला सकते हैं, जो कि कोई दिक्कत नहीं आएगी, काफ़ी अच्छा साउंड आपको मिल जाएगा। इसीलिए मैंने यहाँ पर बी एल बारह ऐड किया है, नहीं तो यहाँ पर आप बी एल नाइन भी ले सकते थे, जो कि उसका प्राइस और भी आपको कम पड़ेगा। अगर आप ओनली दो बेस के लिए ही ले रहे हो, स्पेशल दो बेस ही आपको चलाना है, तो आप बी एल नाइन ले लीजिएगा, जो कि काफ़ी सही है, और उसका प्राइस जो है वो थोड़ा सा और कम कर लीजिए, मतलब कि लगभग एक लाख, मतलब डेढ़ लाख में पूरा कंप्लीट सेटअप आपका बन जाएगा। और बात करते हैं यहाँ पर कनेक्शन कैसे रहेगा, तो एम्पलीफायर बी एल बारह में आपको बेस चलाना है, पर चैनल एक एक स्पीकर, और बी एल सेवन या फिर बी एल नाइन जो भी आपको लेना है वो ले लीजिएगा, पर चैनल एक एक टॉप आपको लगा देना है, जो कि काफ़ी अच्छा साउंड आपको मिल जाएगा। वही हम बात करते हैं तीसरे कमेंट के ऊपर, तो यहाँ पर सौरभ रोक के तरफ से जो कमेंट था वो था यहाँ पर पीछे बास निकलने का कारण, मतलब सीधे सीधे शॉर्टकट में हम कहें तो पीछे जो है बेस इनको सुनाई देता है, या फिर इनको महसूस होता है कि आगे से ज़्यादा पीछे बेस निकल रहा है, तो ऐसा क्यों होता है। तो पहले हम बात करते हैं इसका जो कारण है वो आपको कैसे चेक करना है और उसका उपाय क्या है, मतलब कि आप कैसे जान सकते हो या फिर कैसे आप पता कर सकते हो कि एक्चुअल में मतलब कि सही में पीछे बेस दे रहा है या नहीं। यहाँ पर पहली बात कि स्पीकर का वायर सही नहीं होना, मतलब कि स्पीकर का वायर जो है वो आपका सही नहीं होगा। जैसे कि मैंने कहने का मतलब प्लस और माइनस वो आपका हो सकता है मैचिंग ना हो, तो जो आपका स्पीकर रहेगा वो एक स्पीकर आगे जाएगा और जो दूसरा इसकी स्पीकर रहेगा वो पीछे आएगा, तो हो सकता है आपका जो है थोड़ा सा साउंड आपको अच्छा ना मिले और लगे कि पीछे आपको साउंड मतलब जो मतलब आपको पीछे ज़्यादा बेस आपको मिल रहा है, तो ये भी एक कारण हो सकता है। दूसरा नंबर में हम बात करते हैं तो यहाँ पर स्पीकर का आवाज़ सही है पर वैसे लगता है, मतलब कि हम कह सकते हैं स्पीकर का आवाज़ सही है लेकिन आपको लगता है कि आपका पीछे साउंड जो है काफ़ी ज़्यादा आता है, मतलब बेस आपको काफ़ी ज़्यादा मिलता है पीछे। क्योंकि ऐसा होता क्यों है, क्योंकि पीछे आपको हाई फ्रीक्वेंसी और मिड फ्रीक्वेंसी आपको नहीं मिलती, ओनली बेस ही सुनाई देता है, तो आपको ऐसा लगता है कि पीछे बेस ज़्यादा दे रहा है आगे के मुकाबले, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और उसका उपाय भी मैं आपको बता देता हूँ, स्पीकर का जो प्लस और माइनस रहता है उसको आप सही कर लीजिएगा। अगर आपका कुछ मिस्टेक हो, मतलब ब्लैक में ब्लैक में रेड आप लगा दिए होंगे या फिर जो भी है वो अगर आप पोलैरिटी सही कर लेते हैं तो वो भी काफ़ी सही रहेगा। और आप मिस्त्री से नया वॉइस कोयल लगवाते हो तो हो सकता है कि वायर थोड़ा बहुत गड़बड़ भी हो सकता है, तो थोड़ा सा आप चेकआउट कर लीजिएगा। और दूसरा के नंबर में बात करते हैं उसका उपाय के बारे में, तो पीछे आप एक ट्विटर या फिर एच एफ हम कह सकते हैं, या फिर कुछ भी यहाँ पर हाई फ्रीक्वेंसी या फिर मिड फ्रीक्वेंसी कुछ भी आप रख लीजिएगा। फिर आप साउंड सुन करके देखिएगा कि आपको पीछे ज़्यादा बेस लगता है या फिर आगे, तो ये आपका डाउट जो है आपको क्लियर हो जाएगा। हमें लगता है कि पीछे ज़्यादा बेस दे रहा है, लेकिन वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है, क्योंकि पीछे मिड और हाई बिल्कुल भी नहीं होता है, ओनली बेस फ्रीक्वेंसी मतलब लो फ्रीक्वेंसी होता है, इसलिए हमें लगता है कि पीछे ज़्यादा बेस हमें मिल रहा है। तो आप चेकआउट कर लीजिएगा जो जो मैंने आपको बताया। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही था। लाइक Share Subscribe करके जाइएगा, बेल आइकन कॉल में सेट कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।